SSC CGL APEX COACHING में आप सभी का स्वागत है। तो हम जो है मैथ 400 सीरीज शुरू किए हैं, तो आप इसे देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, आप इन्हें देखेंगे तो सभी क्वेश्चन वैरायटीज क्वेश्चन हैं, ठीक है, और परीक्षा में पूछे गए हैं, तो आप इन्हें जरूर देखिए, बहुत ही फायदेमंद होगा, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। The ratio in which tea costing rupees 192 per kg is to be mixed with tea costing rupees 150 per kg so that the mixed tea when sold for rupees 194.40 per kg gives a profit of 20% is। देखिए हल कर लेते हैं, अच्छा क्वेश्चन है। देखो यहाँ हम एलिगेशन टेक्निक लगाएंगे और हल करते हैं। ये टी है, ठीक है, ये क्या है, ये टी है, टी से टी नोट कर दिया। और हम उसके बाद दूसरा क्या है, आ, दोनों टी ही है, ठीक है, एक टी वन मान लेते हैं, एक टी टू, ठीक है, दोनों का इसका क्या प्राइस है 190, 192 है, और इसका क्या प्राइस है 150, 150। अब दोनों का जो मीन वैल्यू है, दो यहाँ हम फाइंड आउट कर लेते हैं, जित-, जब हम बेचे इसको कितने में 194.40, ठीक है, इस आ, इतने में ए एस पी है, ठीक है, ए क्या है, एस पी है, तो हम यहाँ सी पी निकाल लेते हैं, इसका क्या है सी पी, खरीद मूल्य निकाल लेते हैं। इस कितना हो जाएगा, one hundred ninety four point four zero गुणे hundred hundred upon one hundred twenty, cancel out हो गया, और यहाँ कितना आया, 12 से भाग दे देते हैं तो आपका आ गया बारह, देखिए बारह, बारह सात उन्नीस, बारह सात बारह छंग बहत्तर, बारह सात बारह छंग बहत्तर हो गया, दो बारह दूनो चौबीस, एक सौ बासठ आ गया, एक सौ बासठ रुपया। तो जो मीन प्राइस आया एक सौ बासठ, ठीक है। एलिगेशन टेक्निक है, बहुत अच्छी है। आप देखिए हल कर लेते हैं, एक सौ बासठ में से एक सौ पचास माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, यहाँ बांस पचास और बारह हो गया यहाँ, और यहाँ कितना आ गया आपका दो छः तीन, तीस हो गया, ठीक है, बारह अनुपात तीस। अब इसे हल कर लेते हैं, कितना आ जाएगा, छः दूनी बारह और छः पचे तीस, सिंप्लीफाई कर लिया तो आपका जो आंसर आया वो आया कितना, टू इस टू फाइव का जो रेशियो है वो कितना है, टू इस टू फाइव के रेशियो में है, ठीक है। तो आपका answer A is going to be right answer. Next question.
Two types of alloys possesses gold and silver in ratio of 7 is to 22 and 21 is to 37. In what ratio should alloys be mixed so as to have a new alloy in which gold and silver would exist in the ratio 25 is to 62? देखो हल करते हैं यहाँ। हम यहाँ टू टाइप्स का एलॉय है, ठीक है। मैं मान लेता एक ए है एक बी है, ठीक है। अब एलॉय ए जो है यहाँ दिया है कि seven is to twenty two है, दूसरा जो है twenty one is to thirty seven है। हम यहाँ जो है ना एक ही टाइप का लेंगे, चाहे गोल्ड लें चाहे सिल्वर, एक ही टाइप का हम यहाँ लेके हल करेंगे। तो यहाँ seven is to twenty two है तो यहाँ कितना हो गया गोल्ड का, सात बटा उनतीस हो गया, सात बटा उनतीस हो गया। बी में देखते हैं क्या है, twenty one is to thirty seven है, तो गोल्ड का कितना हो गया twenty one upon thirty seven, सात एक आठ तीन दो पाँच, अट्ठावन हो गया, ठीक है, अट्ठावन हो गया। अब इसको हम देख लेते हैं यहाँ इसका जो मीन वैल्यू है वो क्या हो जाएगा। देखो ये twenty five is to sixty two, तो यहाँ कितना गोल्ड का हो गया पाँच दो सात छः दो आठ, ठीक है, सतासी, यानी कि पच्चीस बटा सत्तासी, सत्तासी। अब इसको हल कर लेते हैं, यहाँ क्या हो जाएगा पच्चीस, twenty one upon fifty eight minus twenty five upon eighty seven, ठीक है, अनुपाते यहाँ कितना हो गया twenty five upon eighty seven minus seven upon twenty nine. अब इसको हल कर लिया, कितना आ गया अट्ठावन और सतासी का जो हम एलसीएम लेंगे तो यहाँ कितना आ जाएगा वन सेवेंटी फोर हो जाएगा, ठीक है। अट्ठावन में अट्ठावन से वन सेवेंटी फोर में भाग देंगे कितना हो जाएगा तीन आठ चौबीस, तीन बार जाएगा और इक्कीस में तीन से गुणा करेंगे सिक्सटी थ्री आ जाएगा, माइनस सतासी में दो बार जाएगा पच्चीस दूना पचास, पचास, ठीक है, माइनस ओ सॉरी रेशियो, इसको भी इसी तरह हल कर लेते हैं। इसका एलसीएम कितना हो जाएगा सत्तासी हो जाएगा, यहाँ कितना आ जाएगा पच्चीस माइनस यहाँ दूना बार गया सात दूनी चौदह, ठीक है। अब हल किया तो कितना आ गया आपका यहाँ तेरह, तेरह अपान वन सेवेंटी फोर, फोर, यहाँ रेशियो यहाँ कितना गया पच्चीस है ना, पच्चीस उनतीस, उनतीस दूना यहाँ चौदह था ना, यहाँ कितना हो गया आपका? पच्चीस और यहाँ सात सत्तासी, दूना नहीं बार जाएगा, सात यहाँ थ्री, थ्री बार जाएगा, करेक्शन कीजिएगा, यहाँ थ्री, उनतीस तीन सतासी यानी सात त्रिक इक्कीस, करेक्ट। यहाँ आपका चार, चार बटा सत्तासी, चार बटा सत्तासी। अब यहाँ आपका आ गया कितना, तेरह, तेरह बटा एक सौ चौहत्तर, एक सौ चौहत्तर अनुपाते यहाँ चार बटा सत्तासी, यहाँ दो से गुणा कर देते हैं ऊपर नीचे, तो कितना हो गया यहाँ तेरह बटा एक सौ चौहत्तर अनुपाते चार दूनी आठ बटा दो सौ चौदह, दो आठ सोलह एक सत्रह, एक सौ चौहत्तर। तो आपका जो रेशियो आया वो कितना आया, तेरह अनुपाते आठ का। तो आपका जो आंसर हुआ वह हुआ A, A is going to be right answer. आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। A mixture of 40 liters of milk and water contains 10% water. How much water must be added to make the water 20% in the new mixture? देखो यहाँ हमें क्या गिवन है कि जो टोटल मिक्सचर है वो कितना है, 40 लीटर का है, ठीक है, 40 लीटर है। अब इसमें जो है मिल्क कितना है और कितना वाटर है ये फाइंड कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ गिवन है 10% वाटर है तो वाटर कितना हो गया 10% इसका, यानी 4 लीटर, 4 लीटर। तो मिल्क कितना हुआ 36 लीटर, 36 लीटर। अब चूंकि बोल रहा है कितना हम वाटर ऐड करें कि make water 20% in the mix, new mixture में वाटर 20% हो जाए, तो हम यहाँ लेट मान लेते हैं, लेट एज्यूम कर लेते हैं, let x litre water to be added, ठीक है, water to be added, to be added हमें जोड़ना है। तो उसके मुताबिक हम जो 4 लीटर, इसमें 4 लीटर वाटर है, इसमें एक्स लीटर पानी ऐड कर लिया, ठीक है। तो मिक्सचर में भी हमें ऐड करना है, मिक्सचर कितना है, 40 का है, ठीक है, मिक्सचर में, मिक्सचर में भी ऐड होगा, तो जो पानी हो कितना हो जाएगा, बीस परसेंट, बीस परसेंट, ठीक है, बीस परसेंट। इसका मतलब कितना हो गया, बीस पंचे सौ, एक बटा पाँच। इसको हल करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, पाँच चौक बीस plus five x is equal to हो जाएगा forty plus x, forty plus x. तो आपका आ जाएगा four x, four x is equal to twenty, x is equal to कितना हो जाएगा फाइव, फाइव लीटर। आपका जो आंसर हुआ वह हुआ five litre. C is going to be right answer. आइए हम इसका एक और ट्रिक बताते हैं, शॉर्ट ट्रिक। शॉर्ट ट्रिक में क्या है कि यहाँ आपको गिवन है ना ten percent, ten percent, ten percent of water, इसका मतलब क्या हुआ, टेन परसेंट का हुआ मतलब एक बटा दस, एक बटा दस हुआ। तो टेन तो मूल वैल्यू है, ठीक है, टोटल मान है। तो यहाँ जो वाटर हुआ कितना हुआ, एक लीटर, तो मिल्क कितना हुआ नाइन, मिल्क, मिल्क कितना हुआ नाइन, ठीक है। अभी बीस परसेंट वाटर है, तो बीस परसेंट का मतलब क्या हुआ, बीस परसेंट, बीस पच्चीस सौ, यानी एक बटा पाँच, एक बटा पाँच। तो यहाँ जो वाटर कितना है, वाटर क्या है एक, और मिल्क कितना है यहाँ चार, ठीक है। यहाँ मिल्क कितना है, मिल्क है यहाँ नौ, यहाँ मिल्क कितना है, मिल्क यहाँ मिल्क है चार। अब देखो यहाँ मिल्क और ये वाटर, मिल्क और ये वाटर, यहाँ मिल्क जो है नाइन है, वाटर कितना है एक है, एक है। यहाँ मिल्क फोर है यूनिट, यहाँ वाटर एक है, करेक्ट। अब देखो चूंकि होना कितना चाहिए, मिल्क यहाँ इनिशियली में कितना है, आप यहाँ एज्यूम करो, यहाँ मिल्क जो है टेन परसेंट, वाटर टेन परसेंट था, यहीं से एज्यूम कर लेते हैं, यहीं से। यहाँ जब वाटर चार लीटर था तो मिल्क कितना होना था, छत्तीस लीटर, ठीक है। तो इनिशियली तो हम यहाँ क्या करेंगे, हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ छत्तीस के लिए हम यहाँ चार से गुणा करेंगे, किससे, चार से गुणा करेंगे, यहाँ भी हम चार से। अब यहाँ छत्तीस हुआ तो यहाँ चार में हम किससे गुणा करेंगे, नौ से गुणा करेंगे, यहाँ भी हम नौ से गुणा करेंगे। तो यहाँ कितना हो गया, ये छत्तीस हो गया और ये भी छत्तीस हो गया, और ये कितना हुआ, ये फोर हुआ और ये फा-, अ, नाइन हुआ, ठीक है। ये कितना हो गया, ये छत्तीस हो गया और यह भी छत्तीस हो गया। अब चूंकि मिल्क यहाँ मिल्क दोनों बराबर है, अब हमें कितना वाटर ऐड किया, यहाँ, यहाँ कितना वाटर ऐड किया, पांच लीटर वाटर में यहाँ ऐड किया, ठीक है। तब जो है ये दोनों बराबर हुआ, तो हमें कितना वाटर ऐड करना पड़ा, पांच लीटर, ठीक है। तो आपका राइट आंसर यहाँ सी हुआ, ठीक है। आप इसको शॉर्टकट तरीके से भी हल कर सकते हैं, ठीक है, और चाहे इससे करिए, चाहे दोनों मेथड अच्छे हैं, चाहे दोनों से आप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन चलते हैं।
A mixture contains wine and water in the ratio 3 is to 2 and another mixture contains them in ratio 4 is to 5. How many liters of latter must be make, mixed with 3 liters of former so that the resulting mixture may contain equal quantities of wine and water? देखो जो फर्स्ट मिक्सचर है, यहाँ फर्स्ट मिक्सचर, फर्स्ट जो मिक्सचर है उसका क्या है कंडीशन कि फोर इज टू फाइव के रेशियो में है, नहीं sorry three is to two के रेशियो में है, थ्री इज टू टू के रेशियो में है, ठीक है। और दूसरा जो मिक्सचर है सेकेंड मिक्सचर, वह किस रेशियो में है, वह है फोर इज टू फाइव के रेशियो में, फोर इज टू फाइव के रेशियो में। अब यहाँ देखिए बोल रहा है कि पहले वाले में तीन लीटर, तीन, three litre of the former, three litre of the former. यहाँ कहने का मतलब हुआ कि तीन लीटर, तीन लीटर में मिक्सचर में थ्री अनुपात दो के अनुपात थ्री लीटर मिक्सचर में जो वाइन है वह कितना है, वाइन है वह कितना है three is to first mixture के में three into three by five यानी कि नाइन बाई फाइव। और उस थ्री लीटर मिक्सचर में जो वाटर है वह कितना है, वाटर, वाटर है वह कितना है three into two upon five यानी कि तीन दूनी छः, छः बटा पाँच। अब बोल रहा है कि how many litres of latter कितना मिलाया जाए। जो सेकेंड मिक्सचर है उसमें जो वाटर है, उसमें जो वाइन, पहले वाइन है वह कितना है फोर एक्स, और वाटर, वाटर कितना है, वाटर वह कितना है फाइव एक्स। टोटल जो रिजल्टिंग है वो टोटल कितना है, total nine x, total nine x. अब यहाँ बोल रहा है कि जब हम मिला देते हैं तो उनकी क्वांटिटी जो है वह क्या है, वाटर और वाइन की, वह क्या हो जाती है, इक्वल हो जाती है ना। तो फर्स्ट में जो वाइन है वो कितना है, नाइन बाई फाइव है, और सेकेंड में जो वाइन है वह कितना है, फोर एक्स है, फोर एक्स है। ये बराबर हो जाती हैं जब मिला देते हैं ना तो बराबर हो जाती है। तो फर्स्ट में वाटर कितना है, सिक्स बाई फाइव है, प्लस सेकेंड मिक्सचर में वाटर कितना है, फाइव एक्स है।
हल कर लेते हैं। यहाँ फाइव एक्स और फोर एक्स एक आएँगे तो एक्स हो जाएगा, माइनस करेंगे, और इधर nine by five minus six by five कितना जाएगा, three by five, three by five, x की वैल्यू आ जाएगी, आ गई। अब टोटल जो है, टोटल जो मिक्सचर है वो कितना था, यहाँ नाइन एक्स यानी नाइन गुणे एक्स का मान three by five, three by five, तो आपका कितना आ गया, नौ त्रिक सत्ताईस, नौ त्रिक सत्ताईस बटा पाँच, सत्ताईस बटा पाँच लीटर, सत्ताईस बटा पाँच लीटर। तो आपका जो आंसर हुआ A is going to be right answer. Okay, आइए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। A shopkeeper bought 15 kg of rice at the rate of 29 rupees per kg and 25 kg of rice at the rate of 20 rupees per kg. He sold the mixture of both type of rice at the rate of 27 rupees per kg. His profit in this transaction. सबसे इजी क्वेश्चन है। देखो यहाँ 15 केजी खरीदता है कितने के हिसाब से, 29, 15 गुणे 29, ठीक है। टोटल सीपी हम निकाल रहे हैं बराबर प्लस 25 केजी खरीदता है किस रेट के हिसाब से, 20, कितना हो गया 15, 15 नौइया कितना होता है, 15 नौइया 135 की 5 हाथ लगा 13, 15 दूना 30 और 30 और 13 कितना हो गया 43 प्लस यहाँ कितना हो गया 25 दूना 50, 500। टोटल सीपी कितना आ गया 5 और ये 3 35 और 5 4 9, 935 आ गया। एसपी कितना है, एसपी 27 रुपया पर केजी, 27 रुपया पर KG. He sold mixture of both type, ठीक है, मिक्सचर ऑफ बोथ टाइप मतलब कि 15 प्लस 20 ये दोनों को मिला दिया और कितने में बेचा दोनों को 27 में, यानी कि 15 35।
ये पच्चीस है, पच्चीस है, पंद्रह और पच्चीस कितना हो गया, चालीस गुणे सत्ताईस, सत्ताईस कितना हो गया, चार सते अट्ठाईस, चार दूनी आठ दो दस, एक हजार अस्सी रुपये में इसने क्या किया, बेच दिया। तो प्रॉफिट कितना हुआ, प्रॉफिट निकाल लेते हैं। प्रॉफिट बराबर होता है एस पी यानी कि, अ, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य सी पी। तो एक हजार अस्सी माइनस नौ सौ पैंतीस हल कर लेते हैं। यहाँ पाँच आ गया, यहाँ सात में से तीन गए, यहाँ चार हो गया और यहाँ नौ, दस में से नौ गए एक हो गया, एक सौ पैंतालीस रुपया का प्रॉफिट हुआ। ठीक है, तो आपका जो आंसर हुआ D, D is going to be right answer. Okay, next question पर चलते हैं। A can contains a mixture of two liquids A and B in ratio seven to five. When 9 liters of mixture are drained off and the can filled with B, the ratio of A and B becomes seven is to nine. How many liters of liquid A was contained by the can initially? ठीक है, देखो यहाँ एक कैन है, उसमें दो ली-, अ, तरह के लिक्विड हैं, एक है ए, दूसरा है बी। ठीक है, अब 9 उसका जो अनुपात है वह कितना है, सेवन इज टू फाइव है। ठीक है, तो इनिशियली ये कितने हैं, ये सेवन एक्स है, यह कितना है, फाइव एक्स है। अब चूंकि नाइन लीटर, नाइन लीटर मिक्सचर निकाल लिया जाता है जब, तो 9 लीटर मिक्सचर में, ठीक है, ए कितना है, 9 लीटर मिक्सचर में ए का मान कितना है, नाइन गुणे seven by twelve, three three four, यानी कि सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस बटा चार लीटर। ठीक है, सेम 9 लीटर मिक्सचर में बी मिश्रण जो है वह कितना है, वह है 9 गुणे बी का अनुपात कितना हो गया, पाँच बटा बारह, यानी कि चार ए तीन, यानी कि पंद्रह, कितना, पंद्रह बटा चार लीटर। अब चूंकि according to question, according to question क्या दिया गया है कि निकाल लिया जाए और कैन को बी से भर दिया, यहाँ rest of 9 litre not mixture. अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ हम क्या करेंगे, seven, seven x minus twenty one upon four बटा फाइव एक्स minus fifteen upon four plus nine, nine litre से भर दिया जाता है। तो आपका जो रेशियो आया वो कितना आया, सेवन बटा नाइन। आप इसे हल करेंगे, कितना जाएगा, सात चौक अट्ठाईस माइनस ट्वेंटी वन, इसमें हम नौ से गुणा कर देंगे बराबर इधर कितना आ जाएगा, पाँच चौक बीस, पाँच चौक बीस हो जाएगा, पाँच चौक बीस यक्स माइनस फिफ्टीन प्लस यहाँ चार नौ छत्तीस, इसमें कितने से गुणा हो जाएगा, सेवन से, सेवन से। अब इसको हल करेंगे, कितना जाएगा आपका, नौ, नौ आठ बहत्तर की दो, नौ दूनी अट्ठारह, सात पंद्रह पच्चीस माइनस पच्चीस ए यक्स, पच्चीस ए यक्स हो गया, माइनस नौ एकम, नौ एकम नौ, नौ दूनी अट्ठारह, इधर कितना आ गया आपका, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह मतलब एक सौ चालीस, एक सौ चालीस यक्स हो गया। अब इधर कितना आ गया, पंद्रह, छः, छः में से पाँच गए एक, इक्कीस, इक्कीस सात, सात इक्कीस सात, सात इक्कम सात, सात दूनी चौदह, एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस। हल कर लेते हैं फिर इसे, दो सौ बावन, दो सौ बावन यक्स माइनस एक सौ चालीस यक्स बराबर एक सौ सैंतालीस प्लस एक सौ नवासी, कितना आ जाएगा आपका, दो और एक, एक, एक सौ बारह यक्स हो गया बराबर ये कितना हो गया, सत्रह, सत्रह में से नौ गए, नौ आठ सत्रह ना, आठ और यहाँ तीन, तीन और तेरह, तेरह में से आठ गए पाँच, सॉरी सॉरी जोड़ना है, नौ सात सोलह, यहाँ कितना आ जाएगा, यहाँ, यहाँ सोलह आ जाएगा, सिक्स सोलह, आठ चार बारह एक तेरह, एक एक दो एक तीन, तीन सौ छत्तीस आ गया, तीन सौ छत्तीस आ गया तो यक्स का वैल्यू कितना हो गया, यक्स का वैल्यू तीन दूनी छह, यक्स का वैल्यू तीन हो गया। अब पूछ क्या रहा है कि प्रारंभ में कैन में कितने लीटर द्रव ए था, ए का मान पूछ रहा है, ए कितना है, सेवन यक्स है, ए बराबर यहाँ ए बराबर कितना है, सेवन यक्स है, तो सात गुणे तीन बराबर इक्कीस लीटर। कितना, इक्कीस लीटर। आपका answer A, A is going to be right answer. Okay, तो आप इन्हें जरूर पढ़िए, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है।